नमस्कार दोस्तों, ये हमारा उत्तर प्रदेश स्पेशल का पांचवा क्लास है, जिसमें हम ये देखेंगे सिंचाई एवं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बांध उत्तर प्रदेश में नहीं है? तो उत्तर प्रदेश में बदुआ बांध जो है वह नहीं है, वह कहाँ है? वह बिहार में है। इसके आगे क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू, उत्तर प्रदेश की सबसे महत्व सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वो है रिहंद परियोजना। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना रिहंद परियोजना है। रिहंद रिहंद बांध उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले के पिपरी गांव में स्थित एक गुरुत्वाकर्षण बांध है। रिहंद बांध को गोविंद वल्लभ बांध के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें हम ये ध्यान रखेंगे कि उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना कौन है? वह है रिहंद बांध। और रिहंद बांध को किस नाम से जाना जाता है? दूसरा क्वेश्चन बनेगा इसमें गोविंद वल्लभ पंत के नाम से। और तीसरा क्वेश्चन बनेगा रिहंद बांध उत्तर प्रदेश के किस जिले में? वो है सोनभद्र में। इससे हम तीन क्वेश्चन बना सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? स्रोत क्या है? तो उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा का सिंचाई का स्रोत, जिसको मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था, वह है नलकूप। नलकूप से लगभग उत्तर प्रदेश में आप देख सकते हैं 74.9 परसेंट जो है सिंचाई की जाती है। उसके बाद नहर आता है, फिर कुआं आता है। तो आप ये क्रम देख सकते हैं, फिर तालाब, झील आदि और एवं अन्य। चौथा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित सिंचाई सिंचाई साधनों में से किससे सर्वाधिक क्षेत्रफल सिंचित होता है? वह है नलकूप, ऊपर हम देख चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन कौन नहर उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल में सिंचाई करती है? तो वो है शारदा नहर। शारदा नहर जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका सबसे ज़्यादा सिंचाई करती है। तो शारदा नहर उत्तर प्रदेश के अधिकतम क्षेत्रफल की सिंचाई करती है। शारदा नहर उत्तर प्रदेश राज्य की सर्वाधिक लंबी नहर है। यह चंपावत के बना बनवास यानी उत्तर प्रदेश के उत्तराखंड व नेपाल की सीमा पर सीमा पर नामक स्थान पर शारदा नदी के किनारे है। से सॉरी शारदा नदी से निकलती है। नहर का निर्माण कार्य 1920 से प्रारंभ हुआ और 1928 में पूर्ण हुआ। इस नहर में लगभग आठ लाख हेक्टेयर भूमि सिंचित की जा सकती है। तो शारदा नहर के बारे में ये पूछा जा सकता है कि यह किन दो देशों की सीमा से निकलती है। शारदा नहर की जो नदियाँ होती हैं वो भारत और नेपाल के नाम के बीच से निकलती है। दूसरा पूछा जा सकता है कि शारदा नहर का निर्माण कब हुआ, तो 1920 से प्रारंभ हुआ तो 1928 में पूर्ण हुआ था। इससे एक क्वेश्चन ऐसे बहुत कॉन्सेप्ट रूप में बना सकता है कि शारदा नहर जो है वह अधिकतम क्षेत्रफल तो ग्रहण करती है, लेकिन इसको बनाने का कार्य जो है आज़ादी के बाद किया गया था। तो इस तरह के क्वेश्चन जब बनेंगे जो बहुत ही कहते हैं टिपिकल क्वेश्चन में से आते हैं, तो उसमें आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि शारदा नहर का जो निर्माण हुआ था वह स्वतंत्र भारत में नहीं हुआ था, स्वतंत्र भारत के पहले हुआ था। तो छोट इसी प्रकार आप छठवां क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन है? तो शारदा नहर है, ऊपर बताया था हमने। सातवां क्वेश्चन है, भारत में नलकूप एवं कूप की सिंचाई अधिकतम क्षेत्रफल राज्य है वह है उत्तर प्रदेश, ये भी हमने बताया था। अर्जुन बांध, अर्जुन बांध नहर से उत्तर प्रदेश का लाभान्वित जिला कौन सा है? वह हमीरपुर है। हाँ, जो अर्जुन बांध है वह उत्तर प्रदेश के महोबा जिले में स्थित है। महोबा जिले में अर्जुन बांध स्थित है और इससे हमीरपुर, हमीरपुर जिला जो है और महोबा जिला जो है इससे लाभान्वित होता है। नवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है, इससे हमको पानी भी प्राप्त होता है, वह परियोजना है, है question option number C Gokul barrage परियोजना। गोकुल बैराज परियोजना जो है उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है। इसको डिस्क्रिप्शन में देख लेते हैं। गो गोकुल बैराज परियोजना उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है। गोकुल बैराज परियोजना का निर्माण 1980 के दशक में आगरा, मथुरा, वृंदावन नगरों को पेयजल उपलब्ध कराने के लिए किया गया था। उत्तर प्रदेश के मथुरा और मथुरा और गोकुल के मध्य यमुना नदी पर इस परियोजना का निर्माण कराया गया है। तो एक से एक क्वेश्चन और निकल सकता है कि उत्तर प्रदेश में जो गोकुल बैराज परियोजना है वो कैसी परियोजना है। पहला क्वेश्चन, हाँ, उस, उसका, उसका उत्तर होगा गोकुल बैराज परियोजना जो वो पेयजल परियोजना है। दूसरा, यह उत्तर प्रदेश के किन जिलों को लाभान्वित कर, करता है? तो इसका आंसर आएगा मथुरा, वृंदावन और आगरा। तीसरा क्वेश्चन इससे बन सकता है, गोकुल पेयजल परियोजना जो वो किस नदी पे बनी? तो वह बनी है यमुना नदी पे। तो इससे हम तीन क्वेश्चन जो है बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित हुई है, वह है बेतवा नदी पे। ऑप्शन नंबर बी सही है। रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना बेतवा नदी पर स्थापित है, जो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। यह ललितपुर, झांसी, हमीरपुर और जालौन जिले की लगभग 2.64 लाख है, लाख एकड़ भूमि सिंचित करती है। तो इससे पूछा जा सकता है कि जो रानी लक्ष्मीबाई परियोजना है वह किन दो राज्यों के मध्य है? तो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, ये एक जो मेन क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा, रानी लक्ष्मीबाई परियोजना किस नदी पे है? तो वो बेतवा नदी पे है। तीसरा क्वेश्चन बन सकता है कि उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई परियोजना का उपयोग या तो उसका जो महत्व है किन किन जिलों में होकर दिखता है? वह ललितपुर, झांसी, हमीरपुर और जालौन। इस प्रकार से हम इसमें तीन क्वेश्चन बना सकते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, दक्षिणी उत्तर प्रदेश का औरैया जिला प्रमुख रूप से प्रमुख रूप से उत्पादित करता है। औरैया जिला जो है वो क्या उत्पादित करता है? तो औरैया जिला जो मुख्य रूप से फेमस हुआ है वह ऑप्शन नंबर सी शुद्ध देसी घी के लिए है। तो औरैया जिला जो है वो शुद्ध देसी घी के लिए है। गुड़ के लिए जो है आपका, गुड़ के लिए अयोध्या है। शहद, शहद के लिए जो है आपका गुड़ का प्रमुख उत्पादन अयोध्या है। तो वहीं आप देखेंगे मुजफ्फरपुर तथा हींग का प्रमुख उत्पादन जिला हाथरस है। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, प्राकृतिक रूप से उगने वाली बहुघासी बहुवर्षीय घास जिसे स्थानीय बोली में डैश के रूप में जाना जाता है, अमेठी जिले के तराई क्षेत्र क्षेत्रों में पाई जाती है। स्थानीय लोग इस घास से कई प्रकार के सजावटी सामान और और घरेलू उत्पादन बनाते हैं जिसे मूंग मूंज उत्पादन कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन होगा बी सरपत। सरपत से आप देखे होंगे कई प्रकार के उत्पाद बनाए जाते हैं। तो प्रक, इसका आप देखेंगे जो लिखा हुआ है नीचे आपका डिस्क्रिप्शन में, प्राकृतिक रूप से उगने वाली बहुघासी घास जिले स्थानीय बोली में सरपत या मूंज घास के रूप में जाना जाता है। यह मुख्यतः उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। स्थानीय लोग इसे कई प्रकार के सजावटी सामान और उत्पाद बनाते हैं। सरपत कुश की तरह ही घास होती है जिसे टहनी नहीं होती है। तो सरपत में जो वो टहनियाँ नहीं होती, वो एक घास होती है। घास में वैसे भी टहनियाँ नहीं होती हैं, इसे एक घास की प्रजाति में रखा जाता है। तेरहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल उत्तर प्रदेश में आमतौर पर व्यापक रूप से उगाई नहीं जाती है? तो कपास। आपको ध्यान होगा कपास जो को उगाने के लिए काली मिट्टी की ज़रूरत होती है, जो कि उत्तर प्रदेश के बहुत ही कम क्षेत्र में पाई जाती है। यही कपास उत्पादन के लिए महाराष्ट्र और गुजरात जो है प्रमुख केंद्र है। तो इस प्रकार से गेहूं, चावल और तिलहन, गेहूँ उत्पादन करने में भारत में सर्वप्रथम राष्ट्र, सर्वप्रथम जो राज्य है वह है आपका उत्तर प्रदेश। वहीं चावल उत्पादन करने में उत्तर प्रदेश का द्वितीय स्थान है और चावल उत्पादन करने में प्रथम स्थान जो है वो है बंगाल का। तिलहन उत्पादन करने में जो आपका मध्य प्रदेश और राजस्थान जैसे राज्य आते हैं। वहीं कपास उत्पादन करने के लिए आपको काली मिट्टी के क्षेत्र मिलेंगे जो कि आपको महाराष्ट्र और गुजरात में मिलेंगे। तो इस तरह इसका जो आंसर होगा, उगाई नहीं जाती है जो फसल वो है कपास।
क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, उत्तर प्रदेश में नींबू प्रधानता कहाँ उगाई जाती है? तो उत्तर प्रदेश मतलब नींबू का जो एक गढ़ होता है, नींबू जहाँ सबसे ज़्यादा उगाई जाती है वह कौन से कौन से क्षेत्र है? वो है सहारनपुर एवं मेरठ। इस प्रकार से चौदह नंबर जो क्वेश्चन है उसका आंसर हो गया ए, सहारनपुर और मेरठ। अब देखेंगे भारत के कुल गन्ना उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश पैदा करता है? तो भारत के कुल गन्ना उत्पादन, मान लीजिए सौ सौ यूनिट अगर गन्ना उत्पादन हुआ तो उसमें उत्तर प्रदेश का प्रतिशत पूछा जा रहा है। तो इसको मुख्यतः देखते हैं, उत्तर प्रदेश का जो है इसमें 20 से 25 आंसर है, लेकिन वर्तमान डाटा जो देखेंगे उसमें इकतालीस परसेंट से ज़्यादा उत्तर प्रदेश गन्ना उत्पादन करता है, गन्ना उत्पादन करता है। उसके बाद तमिलनाडु, उसके बाद कर्नाटक, हरियाणा, पंजाब आदि आदि ज़िले आते हैं, आदि सॉरी राज्य आते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? यानी आम सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होते हैं? वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बाद आप देखेंगे आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, बिहार, गुजरात आदि राज्य जो है वह आम उत्पादन करने में सबसे प्रमुख आते हैं। आम के उत्पादन में उत्तर प्रदेश में कई प्रकार की वैरायटियाँ पाई जाती हैं, जो आप जानते हैं, जैसे कि दशहरी, चौसा, लंगड़ा, इस तरह के आम जो होते हैं वह उत्तर प्रदेश के प्रमुख आम में से एक हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर डी। सत्रह क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी मुख्य एजेंसियों में से एक नहीं है जो उत्तर प्रदेश में भारी मात्रा में अनाज भंडारण करने में शामिल है? इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी एजेंसी है, इसमें से कौन नहीं है जो अनाज भंडारण करने के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायित्व होती है। तो इसका आप ऑप्शन नंबर बी पढ़ेंगे, जो शॉर्ट में लिखा है वो लिखा है F D I. F D I का मतलब ये होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जो कि किसी बाहरी देश द्वारा अपने भारत में अपने भारत में निवेश किया जाता है। यह निवेश दो प्रकार का होता है, एक ग्रीन फील्ड निवेश होता है, एक ब्राउन फील्ड निवेश होता है। ग्रीन फील्ड निवेश में आप देखेंगे कि ऐसी परियोजना या ऐसा निवेश बनाया जाता है जिसमें अभी तक भारत में कार्य नहीं किया है। वह इकाई जो कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर रही है वह अपना प्रथम कार्य यही भारत से, इसी भारत से से प्रारंभ करेगा, तो इसे कहते हैं ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट। तो वहीं देखेंगे आप जो ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट होता है, ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट में ये होता है कि बाहर की कोई कंपनी भारत में पहले से स्थापित कंपनी के साथ अपना अपना सहयोग देकर हाँ, उसमें जो इन्वेस्टमेंट लाती है वो होता है ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट।
जैसे आप, आप अभी हाल ही में देखेंगे कि हीरो ने होंडा के साथ क्लब कर लिया है और बजाज के साथ एक कंपनी ने क्लब कर लिया है, तो ये हो गया ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट। वहीं जैसे टेस्ला कंपनी सीधा यहाँ भारत में आके इन्वेस्टमेंट करती है, वह किसी के साथ क्लब नहीं करती है, तो वो हो गया आपका ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट। इस तरह से इसका जो आंसर होगा, क्योंकि इसमें पूछा ये भंडारण के लिए उत्तरदायित्व तो नहीं है या भंडारण के लिए वो एजेंसी नहीं, वो कौन है, एफडीआई। लेकिन और भी देखेंगे तो इसमें है जो है एफसीआई पूछ रहा है, एफसीआई पहला वाला ऑप्शन वो केंद्रीय भंडारण निगम है, यानी कि पूरे भारत का जो भंडारण निगम होगा उसे क्या कहेंगे, एफसीआई, केंद्रीय भंडारण निगम। फिर वहीं आप देखेंगे डब्ल्यूसीपी यानी कि राज्य भंडारण निगम, ये जो है होगा राज्य भंडारण निगम के अंतर्गत आएगा। तो वहीं जो है आपका C W S W C जो है वो जो है आपका राज्य भंडारण के उपलब्ध कराने के लिए आता है। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। तो वहीं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में आते हैं, तो उसमें लिखा हुआ है कृषि आर्थिक अनुसंधान केंद्र की रिपोर्ट 2014-15 के अनुसार उत्तर प्रदेश के बारे में में कौन सा सच नहीं है, यानी कि उत्तर प्रदेश के, के कृषि अनुसंधान संस्था की जो रिपोर्ट आई थी 2014-15 में, उसको लेकर उत्तर प्रदेश के बारे में क्या सच नहीं है। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा उत्तर नंबर बी, और वो सच यह नहीं है कि उत्तर प्रदेश में पाँच कृषि अनुसंधान परिषद इस के संस्थान हैं, ऐसा नहीं है। इसका जो उत्तर होगा वह होगा 28। तो इसका जो नीचे विश्लेषण किया गया उस पर हम एक बार ध्यान दे देते हैं। कृषि आर्थिक केंद्रीय रिपोर्ट 2014-15 के अनुसार उत्तर प्रदेश में 28 कृषि विज्ञान केंद्र हैं, चार राज्य कृषि कृषि विश्वविद्यालय तथा तथा चार राष्ट्रीय शोध केंद्र हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में नवासी कृषि विज्ञान केंद्र कार्यरत हैं। प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र पौंडीचेरी में 1974 में खोला गया था। तो इस प्रकार से इसका जो आंसर है वह है अट्ठारह का बी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले में बाबू गेंदा सिंह गन्ना शोध संस्थान स्थापित है? उसका आंसर होगा कुशीनगर। कुशीनगर में इसका नीचे जो विश्लेषण दिया गया वो देख लेते हैं। बाबू गेंदा सिंह गान गन्ना शोध संस्था उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में स्थित है। यह संस्था सेवहरी नामक नामक स्थान पर है। इस शोध संस्था की स्थापना 1976 में की गई थी। इसकी स्थापना के पहले पहले निदेशक डॉक्टर एच एन सिंह बनाए गए थे। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को जो आंसर होता है या जो उत्तर होता है वो ऑप्शन नंबर ए होता है कि गेंदा बाबू गेंदा सिंह गन्ना शोध संस्थान कहाँ है, वह है कुशीनगर में।
अब क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश का बीज, उत्तर प्रदेश का बीज प्रमाणीकरण ब्यूरो कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में जो बीजों का प्रमाणीकरण कि कौन बीज कैसे हैं, उसमें कितनी मात्रा में फर्टिलाइज़र यूज़ होगा, वह कैसी गुणवत्ता के हैं, इसका जो प्रमाणीकरण देता है वह उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? वह उत्तर प्रदेश के लखनऊ ज़िले में आलमबाग में है। आलमबाग पास आप देखेंगे एक बहुत बड़ा बस स्टेशन, बस स्टॉप भी है जो बहुत ही अच्छा और सुंदर भव्य बनाया गया है। तो इस प्रकार से इस जो बीसवें नंबर का क्वेश्चन है उसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए आलमबाग। उत्तर इक्कीसवां क्वेश्चन देख देखेंगे, उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि योजना की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? यानी कृषक समृद्धि योजना इसको 2017 में प्रारंभ किया गया था। इस योजना को 2017 में प्रारंभ किया गया था, जो कि ऑप्शन नंबर बी सही है। और इसका उद्देश्य यह था कि 2022 तक किसानों की आय को दुगनी करनी है। इस उद्देश्य से कृषक समृद्धि योजना लाई गई थी। तो इस प्रकार 21 नंबर क्वेश्चन जो उसका आंसर हो गया आंसर ऑप्शन नंबर बी। बाईसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश का परीक्षा बा, परीक्षा बाँध किस नदी पर अवस्थित है? उत्तर प्रदेश का जो परीक्षा बाँध है वह वह बेतवा नदी पर है। बेतवा नदी किन दो किन दो राज्यों के बीच का संयुक्त संयुक्त किया गया है, संयुक्त रूप से कार्य हो रहा है उत्तर प्रदेश और मध्य नदी पर, ओ सॉरी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के मध्य में किया गया। और ये जो उसमें पूछ रहा है कि परीक्षा बाँध कहाँ है उत्तर प्रदेश में, वह है झांसी ज़िले में। इसी प्रकार बाईसवें नंबर क्वेश्चन का जो उत्तर होता है वह होता है ए, यानी कि बेतवा नदी। तेईसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उत्तर प्रदेश में आलू निर्यात जोन स्थित किया गया है। उत्तर प्रदेश में आलू का जो निर्यात होगा कि सारे मतलब पूरे उत्तर प्रदेश से आलू को कलेक्ट किया जाएगा और वहाँ से विदेशों में या अन्य राज्यों में जो आलू का निर्यात होगा उसका एक हब बनाया जाएगा, एक केंद्र बनाया जाएगा। वह उत्तर प्रदेश में किस जोन में आता है? तो वो आता है आगरा जोन में। आगरा जोन को उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश का आलू निर्यात जोन स्थापित किया गया है। इस प्रकार तीसवें क्वेश्चन का जो उत्तर हो गया वो हो गया ए, आगरा। चौबीसवें नंबर क्वेश्चन, चौबीसवें नंबर जो क्वेश्चन उसका प्रश्न देखेंगे, उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में मुख्य रूप से उगाई जाने वाली सुगंधित चावल की किस्मों का नाम है। हाँ, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, काला नमक चावल। आपको मैंने कल भी बताया गया था कि काला नमक चावल को बुद्ध चावल के नाम से भी जाना जाता है। ये 600 ईस्वी पूर्व से, 600 ईस्वी पूर्व से गौतम बुद्ध के समय से यह उगाया जा रहा है। यह बहुत ही सुगंधित होता है। हाँ, इस और इसको जो है ये निर्यात भी किया जाता है। तो इस प्रकार से इसको एक जीआई टैग भी मिला हुआ है काला नमक चावल को।
इसी प्रकार चंदौली जिले जो है उत्तर प्रदेश का, उसको चावल का कटोरा कहा जाता है। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन को आंसर जो हो गया वो ऑप्शन नंबर डी हो गया। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। उत्तर प्रदेश में नहरों के माध्यम से सतह के पानी की बेहतर आपूर्ति प्रदान करने के लिए इसमें से कौन सा प्रमुख सिंचाई और बहुउद्देशीय परियोजना में से एक नहीं है? तो वह है वर्षा जनक। इसका नीचे विश्लेषण देख लेंगे। उत्तर प्रदेश के सिंचाई के लिए नहरों को बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में विकसित किया गया है। इस उद्देश्य से 1973 से चौहत्तर में में प्रदेश में तीन समादेश विकसित परियोजना यानी शारदा सहायक, रामगंगा व गंडक को शुरू किया गया है। शारदा नहर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। शारदा नहर क्या है? देश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे। उत्तर प्रदेश राज्य में टिहरी बांध परियोजना किस देश के सहयोग से पूर्ण की जाएगी? जो टिहरी बांध परियोजना है वह सोवियत रूस के के सहयोग से पूर्ण की जाती है। इसमें नीचे दिए गए विश्लेषण को देख लेते हैं, थोड़ा यह महत्वपूर्ण है। टिहरी बांध परियोजना का निर्माण भारत के उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में भागीरथी नदी पर सोवियत संघ के सहयोग से किया गया था। उस वक्त यू यूएसएसआर था जिस वक्त इसकी स्थापना की गई थी। टिहरी बांध की ऊंचाई 260.5 मीटर यानी कि 855 फीट है। वर्तमान में इसकी स्थापना, इसकी स्थापित क्षमता जो है 2400 मेगावाट है। भारत ने यह भारत ने यह अतिरिक्त 1000 मेगावाट की इकाई लगाने की मंजूरी दी दी दे दी है। टिहरी बांध परियोजना पर केंद्र सरकार ने 75 प्रतिशत व राज्य सरकार ने 25 प्रतिशत धन व्यय किया है। तो यह राज्य और कहते हैं केंद्र सरकार के सहयोग से बनाई गई एक परियोजना है जिसे टिहरी बांध परियोजना कहते हैं। यह किस देश से कहते संबंधित या किस देश की मदद से यह भारत में स्थापित किया जा रहा है? यह है सोवियत संघ के मदद से। दूसरा, तीसरा क्वेश्चन ये बनेगा कि इसमें इसको स्थापित करने में राज्य एवं केंद्र सरकार का कितने कितने अंशदान किया गया है? तो राज्य सरकार का 25 परसेंट और केंद्र सरकार का 75 परसेंट योगदान दिया गया है। तो इस प्रकार से छब्बीसवें नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर डी है वह सोवियत संघ वह सही उत्तर होता है। तो इसी प्रकार अब सत्ताईसवां क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? यानी कि उत्तर प्रदेश में राज्य में सबसे ऊंचा बांध कौन सा? ऊंचा बांध में आएंगे तो रामगंगा बांध जो है सबसे ऊंचा है, जो कि सत्ताईसवें क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होता है। इसका नीचे दिए गए जो विश्लेषण वो देख लेते हैं। रामगंगा बांध का निर्माण 1978 में धामपुर यानी बिजनौर के रामगंगा नदी पर किया गया है, जो बा जो एक सौ सत्ताईस पाँच मीटर ऊंचा है, जबकि माता टीला बांध का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में बेतवा नदी पर ललितपुर में किया गया था। इसकी ऊंचाई पैंतालीस दशमलव सात दो मीटर है तथा रिहंद बांध जो कि सोनभद्र में रिहंद नदी पर स्थापित है, इसकी ऊंचाई इक्यानवे दशमलव चार छः मीटर है। मेजा बांध मेजा बांध मिर्ज़ापुर के बेलन नदी पर स्थित है, इसकी ऊंचाई चालीस मीटर है। तो इस प्रकार जो सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन था उसका उत्तर हो जाएगा उत्तर नंबर ऑप्शन नंबर बी रामगंगा बांध। रामगंगा बांध जो है उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है और यह किस नदी पे बना है? ये रामगंगा नदी पर बना हुआ है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखेंगे, उत्तर प्रदेश राज्य में परीक्षा बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका आंसर होगा बेतवा नदी पर। बेतवा नदी पर परीक्षा बांध बनाया गया है, जो कि अट्ठाईसवें नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नीचे दिए गए विश्लेषण को एक बार पढ़ लेते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में परीक्षा बांध बेतवा नदी पर बना है। इसके जलाशय का उपयोग बिजली उत्पादन के लिए परीक्षा थर्मल पावर प्लांट द्वारा किया जाता है। बेतवा नदी हमीरपुर के निकट यमुना नदी में मिल जाती है। तो इसमें एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो बेतवा नदी है वह हमीरपुर में किस नदी से अपना विलय करती है? तो वह है यमुना नदी के साथ। तो बेतवा नदी किसकी किसकी सहायक नदी है? वह है यमुना नदी की सहायक नदी। इस प्रकार उत्तर प्रदेश स्पेशल के लिए हम जो वीडियो बना रहे हैं उसका पांचवा पार्ट आज समाप्त होता है। अगले पार्ट को हम अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। देखने के लिए धन्यवाद।